Hey guys, welcome to Wifi Classes. मेरा नाम है गौरव तिलथिया और आज मैं आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉलिटी क्वेश्चंस लेकर आया हूं दोस्तों, जो कि इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपने प्रॉपर इस ईमानदारी से इस वीडियो को देख लिया तो आपके दो नंबर बिल्कुल पक्के हो जाएंगे, क्योंकि पॉलिटी का इंपॉर्टेंट टॉपिक और यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। तो स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग टाइम। ध्यान से पढ़ना भाई, आपका टाइम बहुत क्रूशियल है, तो यूज़ होना चाहिए। पहले, पहला पॉइंट देखो, Jawaharlal Nehru was the first prime minister and the longest serving so far. बात यह है कि जवाहरलाल नेहरू अपने पहले प्राइम मिनिस्टर थे और सबसे ज़्यादा पूरे अपने भारत के इतिहास में सबसे ज़्यादा देर तक जवाहरलाल नेहरू ही अपने प्राइम मिनिस्टर बने रहे। तो ये बात ध्यान रखने वाली बात है, है ना। क्वेश्चन आ जाएगा कि सबसे ज़्यादा टाइम तक प्राइम मिनिस्टर कौन बना रहा, तो आपको पता होना चाहिए जवाहरलाल नेहरू। ओके दोस्तों, सेकंड पॉइंट देखिए, the first and the only acting prime minister was Gulzari Lal Nanda. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन आ चुका है और आ सकता है, एक बार फिर से पढ़ेंगे। The first and the only acting prime minister was Gulzari Lal Nanda. दोस्तों ये गुलजारी लाल नंदा पहली बार एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर कब बने थे? जब जवाहरलाल नेहरू की 1964 में भाई मौत हो गई थी। उसके बाद अब सीट खाली हो गई तो एक टाइम टेम्परेरी बेसिस पर बनाना पड़ेगा ना किसी को, तो गुलजारी लाल नंदा को पहली बार एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर बनाया गया। समझ में आया? एक बार फिर से रिपीट करूंगा, ध्यान से सुनिएगा। जवाहरलाल नेहरू की जब 1964 में मौत हो गई थी तब गुलजारी लाल नंदा को एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर बनाया गया था टेम्परेरी बेसिस पे कुछ दिन के लिए। ठीक है भाई, अब मैंने इसको याद कैसे रखा दोस्तों, वो कैसे मैं आपको बताता हूँ। बस मैंने ऐसे लिंक कर लिया कि भैया एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर के अंदर वर्ड आ रहा है एक्टिंग और गुलजारी लाल नंदा के अंदर वर्ड आ रहा है नंदा, तो मुझे एकदम से क्लिक हो गया है कि भैया आपने 2012 में एक मूवी आई थी स्टूडेंट ऑफ द ईयर, किसकी? वरुण धवन की, सिद्धार्थ मल्होत्रा और आलिया भट्ट की। तो वरुण धवन का नाम क्या रहता है उस मूवी में? तो उस मूवी में वरुण धवन का नाम रहता है रोहन नंदा। क्या नाम रहता है दोस्तों? रोहन नंदा। और वो रोहन नंदा क्या करता है? एक्टिंग करता है। तो इस तरीके से मैंने लिंक कर लिया कि Gulzari Lal Nanda acting prime minister थे पहले। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से मुझे हेल्प मिल गई, आपको भी ज़रूर मिलेगी, इसलिए मैंने आपको बता दिया। पसंद आए तो देख लीजिएगा। ओके, थर्ड वाला देखिए, ये क्या भाई? ये है Lal Bahadur Shastri was the first PM who died abroad, है ना। एक और चीज़ बताता हूँ दोस्तों इंग्लिश की बात कि हु डाइड इन अब्रॉड नहीं आता है, who died abroad, abroad word आएगा, इन वगैरह प्रपोजिशन नहीं आएगी इसमें, बस इतना ध्यान रखिएगा। एक बार फिर से पढ़ेंगे, Lal Bahadur Shastri was the first prime minister who died abroad while in office at Tashkent. So again Gulzari Lal Nanda acted twice as the prime minister. फिर से समझाऊंगा अच्छे से, ध्यान से सुनिएगा। लाल बहादुर शास्त्री भाई साहब पहले प्रधानमंत्री थे जो कि बाहर विदेश में जाके मर गए थे, नहीं रहे थे। कहाँ? ताशकंद नाम की जगह है जो कि यूएसएसआर बोलते थे ना पहले, यूएसएसआर, ठीक है, जो कि अब उज्बेकिस्तान का पार्ट है, जहाँ ये ताशकंद नाम की जगह में मरे थे। ठीक है, इतना ध्यान रखिएगा। तो भैया जब इनके निपटने के बाद फिर क्या हुआ दोस्तों, फिर सीट खाली हो गई, तो फिर गुलजारी लाल नंदा को एक बार फिर से बुलाया गया कि भैया एक बार आप फिर से आ जाओ और प्राइम मिनिस्टर बन जाओ। और लाल बहादुर शास्त्री जी कब नहीं रहे थे, कब निपट गए थे? 1966 में, जस्ट दो साल बाद। 1964 में जवाहरलाल नेहरू और 1966 में लाल बहादुर शास्त्री। ठीक है, तो एक बार फिर से इनको दूसरी बार बनना पड़ा एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर। याद रहेगा ना दोस्तों, मैं बहुत मेहनत से ईमानदारी से पढ़ाऊंगा, आपको खुद को लगेगा कि हाँ भाई जेन्युइन कंटेंट है और पढ़ाने वाला भी जेन्युइन है। ठीक है भाई, अच्छे से पढ़ना, आपका टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। फोर्थ, ये बहुत शानदार है, Chaudhary Charan Singh was the only prime minister who did not face parliament while being in office. ये कितनी खतरनाक बात है दोस्तों। चौधरी चरण सिंह नाम का खिलाड़ी था भैया, प्रधानमंत्री थे, कभी ज़िंदगी में पार्लियामेंट फेस ही नहीं करी, ना लोकसभा में गए ना राज्यसभा में। इससे बकवास बात और क्या हो सकती पूरे इतिहास में कि बंदा प्राइम मिनिस्टर होने के बाद पार्लियामेंट का फेस मुंह नहीं देखा। अपने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कितना पार्लियामेंट जाते रहते हैं, है ना, स्पीच दे रहे हैं, यहाँ वहाँ की बात कर रहे हैं। ये भाई पता नहीं घर में बैठ के क्या कर रहा था, पॉपकॉर्न खा रहा था, कुरकुरे खा रहा था कि पार्लियामेंट को कभी फेस ही नहीं करी है, इतना डर लगता था भाई को। तो नाम ही चौधरी चरण सिंह है, तो अब क्या कर सकते हैं। तो याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है कि भैया कौन सा वो बिरला प्राइम मिनिस्टर था जो पार्लियामेंट का भैया मुँह ही नहीं देखा, उसका नाम था चौधरी चरण सिंह। ठीक है, कोई उसके चरणों पे आग गिर रहा होगा, भैया चलो यार पार्लियामेंट में तो हम तुम्हारे चरणों पर गिर रहे हैं, तब भी नहीं जाता होगा। इस तरीके से आप उसको याद कर लेना, शानदार तरीके से क्वेश्चन आ सकता है। ये देखिए फिफ्थ वाला, ये है दोस्तों, the youngest prime minister was Rajiv Gandhi and the oldest prime minister was Morarji Desai. ध्यान रखिएगा, यंगेस्ट प्राइम मिनिस्टर अपने कौन रहा है भैया अपने भारत में? राजीव गांधी, है ना, सबसे कम एज में यही बन गए थे। और ओल्डेस्ट प्राइम मिनिस्टर कौन रहा है दोस्तों? मोरारजी देसाई। इनका भी नाम ध्यान रखिएगा, ये बहुत शानदार बंदे हैं। मोरारजी देसाई के बारे में ज़रा सी बात बता दे रहा हूँ मैं, है ना, कि 1978 में जो फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट आया था, इन्हीं की सरकार में फिर राइट टू प्रॉपर्टी को हटा दिया था और उसको फंडामेंटल राइट से हटा के और अलग डाल दिया उसको। ठीक है भाई, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, जो राइट टू प्रॉपर्टी हटा दी ना, पहले अपने सात फंडामेंटल राइट्स थे, तो सात में से सातवें नंबर का जो राइट टू प्रॉपर्टी था उसको हटा दिया था इनकी सरकार में और उसको हटा के आर्टिकल 300 ए में डाल दिया था। इतना ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, सिक्स्थ पॉइंट देखिए, अटल बिहारी वाजपेयी मई 1996 से जून 1996, बस एक महीने की बात पूरी। Government had the shortest tenure. एक बार फिर से अटल बिहारी वाजपेयी भाई नाइन मई से लेकर जून तक बने रहे मात्र तेरह दिन के लिए। सबसे शॉर्टेस्ट टेन्योर का क्वेश्चन आ गया कि सबसे कम दिन तक कौन प्रधानमंत्री रहा, उनका नाम था दोस्तों अटल वाजपेयी। ओके दोस्तों, चलो फटाफट आपके लिए क्वेश्चन शायद हो सकते हैं, नहीं है चलो रिवाइज करवा देता हूँ और लास्ट में एक प्यारा सा क्वेश्चन पूछूंगा, I hope आप आंसर देंगे। Jawaharlal Nehru was the first prime minister and the longest serving so far. सबसे ज़्यादा टाइम तक जवाहरलाल नेहरू रहे हैं। The first and the only acting prime minister was Gulzari Lal Nanda. Rohan Nanda acting करता था, इसीलिए गुलजारी लाल नंदा एक्टिंग से रिलेटेड है, तो acting prime minister. Okay, भैया लाल बहादुर शास्त्री जी अपने जब विदेश में जाके ताशकंद में जाके निपट गए थे, नहीं रहे थे, तब एक बार फिर से गुलजारी लाल नंदा को बुलाया कि भैया आ जाओ आप और दूसरी बार प्राइम मिनिस्टर बन जाओ, एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर। ओके, ध्यान रखिएगा 1964 जब अपने जवाहर जवाहरलाल नेहरू नहीं रहे और 1966 जब अपने लाल बहादुर शास्त्री नहीं रहे। ठीक है दोस्तों, इधर से एक और क्वेश्चन आता है, एक और मेरे को ध्यान आ गया कि ये बड़े बड़े जो लीडर्स हैं ना दोस्तों, इनका कौन कौन सा घाट है, कहाँ कहाँ इनको जलाया गया है ना। जैसे महात्मा गांधी को राजघाट में, लाल बहादुर शास्त्री को विजय घाट में, इस तरीके से मैंने एक शानदार वीडियो बना दिया है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो मैं लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो आप देख सकते हैं। स्टैटिक जीके है, कुछ भी आ जाता है, इसलिए आप पढ़ लीजिएगा एक बार, है ना। ये कौन भैया? चौधरी चरण सिंह, खतरनाक खिलाड़ी, पार्लियामेंट का मुंह नहीं देखा, मतलब खतरनाक आदमी, इसका क्या बोलूँ इसके बारे में, ठीक है। तो ये भैया इसने कभी पार्लियामेंट का मुंह नहीं देखा। और फिफ्थ है, the youngest prime minister was Rajiv Gandhi and the oldest prime minister was Morarji Desai दोस्तों। ओके, और लास्ट वाला क्या है? अटल बिहारी वाजपेयी पूरे तेरह दिन के लिए रहे, मई से लेकर जून तक, बढ़िया गर्मी में, और सबसे शॉर्टेस्ट टेन्योर रही इनकी दोस्तों। बस इतना पढ़ाना था दोस्तों, बस यही बोलूँगा मैं। Thanks for watching this video, please do comment if you really like this video. अगर लगता है कि वीडियो शानदार है, मैंने अच्छे से पढ़ाया है, आपको पसंद आया है, वैल्यू मिली है, तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बता दें कि यार वीडियो सच में कैसा लगा। I would like to see your comments, तो ज़रूर कमेंट करके बताएं, मैं देखूंगा भाई कौन क्या बोल रहा है मेरे बारे में। Okay, if you really like this video then you must subscribe. अगर आपको लगता है कि चैनल जेन्युइन है, बंदा जेन्युइन है और कंटेंट भी जेन्युइन है शानदार वाला, और एक्सप्लेन करने का तरीका सही है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो। आप ही की ग्रोथ के बारे में बात कर रहा हूँ दोस्तों मैं, इसलिए सब्सक्राइब करना इज़ मस्ट, है ना। और एक बार ट्राई करिए, अच्छा लगेगा आपको, ठीक है। Revision is the key, never underestimate the power of revision, है ना। कंसिस्टेंट रिवीजन करना, पाँच छः घंटे हर दिन जो पढ़ेगा दुनिया में वही धूम मचाएगा मेरे भाई। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। दिल पे हाथ रख के एक बार बोल दो, क्या मैंने पाँच से छः घंटे हर दिन पढ़ाई करी? हर दिन पूरा लॉकडाउन लगा रहा 2020 में, उसके बाद मैंने पढ़ाई करी, है ना। अक्षय कुमार की सूर्यवंशी मूवी रिलीज पोस्टपोन्ड हो गई है, कहीं धोनी रिटायर हो गया है, कहीं कुछ हो गया है। क्या आपने कंसिस्टेंट पढ़ाई करी? अगर करी तो आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा, और नहीं करी तो टाइम लगेगा, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप मेहनत करें अच्छे से और सेलेक्ट हो जाएँ, और be proud of yourself and make your parents proud. चलो भाई, thank you so much. Last बात है, never ever give up, be consistent towards your goal and be proud of who you are दोस्तों। ओके, चलो बाय।